आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले मुख्य समाचार। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा, नई सड़क परियोजनाओं से मध्यप्रदेश औद्योगिक और कृषि हब बनेगा। संसद का बजट सत्र आज से वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन कल पेश करेंगी अंतरिम बजट। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भारत के विकास दर में वृद्धि का अनुमान जताया और खेलो INDIA गेम्स में मध्यप्रदेश के तीन खिलाड़ियों ने रजत पदक जीते। अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कहा है कि मध्य प्रदेश में नई सड़क परियोजनाओं से प्रदेश को औद्योगिक और कृषि हब बनाने में मदद मिलेगी। केंद्रीय मंत्री ने भोपाल में आयोजित कार्यक्रम में सिंगल क्लिक से चार सौ निन्यानवे किलोमीटर लंबाई की पंद्रह राष्ट्रीय राजमार्ग सड़क परियोजनाओं का शिलान्यास किया। इनकी लागत आठ हजार अड़तीस करोड़ रुपए है। इस अवसर पर श्री गडकरी ने कहा कि मध्य प्रदेश में सड़क नेटवर्क बेहतर बनाने के लिए नए कार्य प्रारंभ किए जा रहे हैं। इस वर्ष के अंत तक अनेक कार्य पूरे होंगे। मध्य प्रदेश में सड़कों के निर्माण से निवेश आएगा, निर्यात भी बढ़ेगा, रोजगार के अवसर उपलब्ध होंगे और निर्धनता को दूर करने में मदद मिलेगी। श्री गडकरी ने बताया कि उज्जैन में रेलवे स्टेशन से बाबा महाकाल मंदिर तक रोपवे के लिए जल्द ही निविदा जारी की जाएगी। मध्य प्रदेश की सत्ताईस सड़क निर्माण प्रस्तावों को शीघ्र स्वीकृति दी जा रही है। मुख्यमंत्री डॉ मोहन यादव ने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि दस हजार करोड़ रुपए के सड़क निर्माण कार्यों की शुरुआत एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है। राजमार्गों के निर्माण से प्रदेश के सभी क्षेत्रों को लाभ मिलेगा। औद्योगिक गतिविधियां भी तेज होंगी। गत सत्तर साल में पांच हजार किलोमीटर के मार्ग तैयार हुए थे, लेकिन दस वर्ष में इतने ही अर्थात पांच हजार किलोमीटर के नए मार्ग बने हैं। इस अवसर पर लोक निर्माण मंत्री राकेश सिंह, ग्रामीण विकास मंत्री प्रहलाद पटेल, सहकारिता मंत्री विश्वास सारंग, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष और सांसद विष्णुदत्त शर्मा भी मौजूद थे। संसद का बजट सत्र आज से शुरू होगा। सत्र की शुरुआत संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के संबोधन से होगी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन कल अंतरिम बजट पेश करेंगी। बजट सत्र नौ फरवरी तक चलेगा। इस बीच सत्र से पहले सरकार ने दोनों सदनों के सुचारू संचालन के लिए कल एक सर्वदलीय बैठक की। नईदिल्ली में बैठक के बाद मीडिया से संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा कि सरकार अध्यक्ष के निर्देशानुसार सभी मुद्दों पर चर्चा के लिए तैयार है। उन्होंने विपक्षी दलों से दोनों सदनों में कामकाज के सुचारू संचालन को सुनिश्चित करने के लिए सरकार के साथ सहयोग का आग्रह किया।
प्रदेशव्यापी रोजगार दिवस कार्यक्रम कल मुरैना में आयोजित किया जाएगा। मुख्यमंत्री डॉ मोहन यादव के मुख्य आतिथ्य में होने वाले इस कार्यक्रम में विभिन्न योजनाओं के तहत स्वरोजगार से जोड़ा जाएगा। मुख्यमंत्री अनूपपुर, बड़वानी, दमोह और छतरपुर के एक एक हितग्राही से सीधा संवाद भी करेंगे। शेष जिला मुख्यालयों में इसी दिन जिला स्तरीय रोजगार दिवस कार्यक्रम का आयोजन होगा। जिला स्तरीय रोजगार दिवस आयोजन में विभिन्न स्वरोजगार योजनाओं के अंतर्गत लाभान्वित हुए हितग्राहियों को स्वीकृति वितरण पत्र दिलवाए जाएंगे। जिला स्तरीय रोजगार दिवस कार्यक्रमों में मुख्यमंत्री के कार्यक्रम का सीधा प्रसारण किया जाएगा। समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने इस साल भारत की विकास दर में वृद्धि का अनुमान जताया है। मुद्रा कोष ने कहा है कि ये विकास दर बढ़कर छह दशमलव सात प्रतिशत हो सकती है। ये उसके पिछले पूर्वानुमान छह दशमलव तीन प्रतिशत से चालीस आधार अंक अधिक है। अपनी ताज़ा रिपोर्ट में मुद्रा कोष ने कहा है कि भारत की मध्यम अवधि की सकल घरेलू उत्पाद वृद्धि दर छह दशमलव पांच प्रतिशत रहेगी। ये वर्ष दो हजार पच्चीस और दो हजार छब्बीस के पहले के पूर्वानुमान से बीस आधार अंक ज्यादा है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने कहा है कि भारत में सशक्त सार्वजनिक निवेश और अनुकूल श्रम बाजार जैसे संकेतकों से उसकी वृद्धि दर का पता चलता है। भारत दुनिया की प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं में सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था बना हुआ है। इस बीच वित्त वर्ष 2023 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर में पिछले वर्ष की तुलना में सात दशमलव दो प्रतिशत की वृद्धि हुई थी। शासकीय मुद्रणालय की कार्यप्रणाली में हुए सुधार पर राजस्व मंत्री करण सिंह वर्मा ने अधिकारी कर्मचारियों की सराहना की। राजस्व मंत्री श्री वर्मा कल शासकीय मुद्रणालय का निरीक्षण किया। राजस्व मंत्री श्री वर्मा ने कहा है कि शासकीय मुद्रणालय अब ये घाटे से उबर चुका है। मुद्रणालय में सभी प्रकार की शासकीय प्रकाशन सामग्री का मुद्रण किया जाता है। दक्षिण अफ्रीका में अंडर नाइनटीन एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप में भारत ने सुपर छह स्टेज के पहले मैच में न्यूजीलैंड को दो सौ चौदह रन से हरा दिया। दो सौ छियानवे रन के लक्ष्य का पीछा करते हुए न्यूजीलैंड की टीम उनतीसवें ओवर में इक्यासी रन पर सिमट गई। इससे पहले भारत ने निर्धारित पचास ओवर में आठ विकेट पर दो सौ पंचानवे रन बनाए। भारत की ओर से मुशीर खान ने एक सौ इकतीस रन की शानदार पारी खेली। भारत का अगला मैच शुक्रवार को नेपाल से होगा।
वन विहार राष्ट्रीय उद्यान जू भोपाल में छात्र छात्राओं में वन, वन्य प्राणियों और पर्यावरण के प्रति जागरूकता तथा प्रकृति संरक्षण के प्रति संवेदनशीलता विकसित करने की दृष्टि से भोपाल शहर और उसके आसपास के गांवों के शासकीय विद्यालयों के विद्यार्थियों के लिए एक दिवसीय नेचर कैंप आयोजित किए जा रहे हैं। विषय विशेषज्ञ द्वारा प्रतिभागियों को पक्षी दर्शन, तितली, वन्य प्राणी दर्शन, फिल्म शो, स्थल पर विद्यमान वानिकी गतिविधियों की जानकारी, वन वन्य प्राणी और पर्यावरण से संबंधित रोचक गतिविधियां कराई जा रही हैं। वन विहार के विभिन्न स्थलों पर विद्यमान वानिकी गतिविधियों की जानकारी, वन्य प्राणी और पर्यावरण से संबंधित जानकारी प्रदान कर उनकी जिज्ञासाओं को भी शांत किया गया। इसके अतिरिक्त बाघ, तेंदुआ, भालू, मगर, घड़ियाल, चीतल, सांभर, नीलगाय आदि वन्य प्राणियों का भी अवलोकन किया। खेलो INDIA यूथ गेम्स 2023 तमिलनाडु में मध्य प्रदेश के शूटिंग, तैराकी और थांगता खेल के खिलाड़ियों ने खेल कौशल का प्रदर्शन कर एक एक रजत पदक अर्जित कर प्रदेश को गौरवान्वित किया। दोनों विजेता खिलाड़ियों को खेल और युवा कल्याण मंत्री विश्वास सारंग और संचालक खेल रवि कुमार गुप्ता ने प्रशंसा करते हुए बधाई दी। कल समारोह के शूटिंग खिलाड़ियों वंशिका तिवारी और उदय मान सिंह राठौर की जोड़ी ने स्किट मिक्स्ड इवेंट में अपने खेल कौशल से सटीक निशाना साधकर रजत पदक अर्जित किया। प्रदेश की तैराकी के खिलाड़ी सिद्धांत सिंह जादौन ने 200 मीटर मेडले व्यक्तिगत स्पर्धा में खेल प्रतिभा का शानदार प्रदर्शन करते हुए रजत पदक अर्जित किया। वहीं थांगता खेल की खिलाड़ी वैष्णवी साहू ने खेल प्रतिभा का कौशल प्रदर्शन कर रजत पदक हासिल किया। अब कुछ समाचार संक्षेप में। धार जिले की मनावर में खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग की ओर से प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम में आज जागरूकता शिविर का आयोजन किया जा रहा है। झाबुआ में मद्यपान निषेध संकल्प दिवस पर कल नशा मुक्ति कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस अवसर पर उपस्थित जनों को नशा नहीं करने की शपथ दिलाई गई। गुना कलेक्टर अमनवीर सिंह बैस ने कल कलेक्ट्रेट में 350 से अधिक आवेदनों की सुनवाई कर अधिकारियों को निराकरण के निर्देश दिए हैं। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा, नई सड़क परियोजनाओं से मध्य प्रदेश औद्योगिक और कृषि हब बनेगा। संसद का बजट सत्र आज से, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन कल पेश करेंगे अंतरिम बजट। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भारत की विकास दर में वृद्धि का अनुमान जताया। और खेलो INDIA गेम्स में मध्यप्रदेश के तीन खिलाड़ियों ने रजत पदक जीते। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।